हेलो स्टुडेंट्स मैं डोक्टर विक्रम सिंग देशवाल बाइनिटा क्लासेज यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का अभी नंदन करता हूं जिन बच्चों ने अपना टीजीटी बाइलेजी 2016 का अभी हाल में एक्जाम दिया है तो इस पेपर को मैं यहाँ पर सोल कराने जा रहा हूं और मैंने कोशिस किये कि एक बैस्ट की देने की और इस कोशन फेपर में कुछ कोशन कंट्रोवर्सेल भी है जिनको मैं बताऊंगा और डिपैंड करेगा कि बोर्ड उस कोशन के किस आंसर को ज्यादा एजिम कर रहा है तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट टीजिटी पायरीजी 2016 का की तो इस में जो सबसे पहला कोशन है हमारा कोशन नमबर वन हमारा क्या कहता है इस डिफाइंड ऑफ डिफाइंड खेंड ही और डिजाइड करेंगा तो यहां पर प्रोप्सन दिए हैं तेकिए क्या होता है, evolution क्या है, एक progressive development है, यह suddenly होने वाला development नहीं होता, जो suddenly change हुआ करते हैं, वो mutation कहलाते हैं, बट जो progressively develop होते हैं, उसे evolution कहते हैं, तो evolution किस पर बेस है, यह एक सोचने वाली बात है, evolution specific variations या modifications पर बेस होते हैं, जिनको हम variations या mutations भी कहते हैं, तो कहने कई, mutation और plus natural selection दोनों ही promote करते हैं evolution को, यह new darwinism है या new demarkinism है, ऐसा हम कह सकते हैं, तो यहाँ पर जो आपका option right होना चाहिए, वो भी option right होगा, discount with modifications, तो हम भी option के साथ जाएंगे, चलते हैं, next question की और, next question हमारा क्या कहता है, इन आप food web, hans and vultures are, given option में से, food web के अंदर, hans and vultures किस category में आते हैं, देखिए, इस question में, अगर आप more correct answer की बात करते हैं, तो इसमें, हमारा, c option right होना चाहिए, इसमें आप जानते हैं कि food web के दौरान, जो vultures होते हैं, वो इसके बाइंजर्स की तरह perform करते हैं, यह जो dead bodies होती है, उनको वो अपने feeding के लिए इस्तेमाल करते हैं, बट यह जो है नाज है, यह एज प्रिडेटर्स भी परफॉर्म करता है, फूड वैब के अंदर, तो अब डिपेंड करेगा, बोर्ड के उपर कि वो किसको आजम कर रहा है, लेकिन हम ज्यादा, जो more correct answer हमें लग रहा है, वो इसके वेंजर्स होना चाहिए, तो चलते हम next question क और next question हमारा के third question, the equation lactate alanine glycerol converts into glucose represents which of the following, तो given option में से ये equation किन के लिए फिट बैट रही है, ये question की demand है, और इसमें देखिए, ये जो आपको question आपके सामने जो है, ये आपको ये बताने की कोशिस कर रहा है, कि यहाँ पर जो simple type की amino acids है, जैसे alanine है, या कुछ अलग type की specific organic acids है, जैसे की lactic acid या lactate है, या कुछ alcoholics organic compound है, जैसे glycerol है, ये सीधे glucose में convert हो रहे हैं, तो glucose को form क्या जा रहा है, यहाँ गलाइकोज उनको सिंतेसाज नहीं क्या जा रहा है, गलुकोज को form क्या जा रहा है, इन फॉर्म से, तो आप इसमें amino acid भी है, इसमें lactic acid भी है, और glycerol भी है, तो इसमें C option आपका राइट होगा, गलुकोज को newly synthesized किया जा रहा है, तो थर्ड option का, थर्ड question का हमारा C option राइट होगा, चलते हैं next question की और, और next question हमारा fourth question है, और fourth question हमारा क्या कहता है, तो इसका जो answer राइट होगा, आपका D option राइट होना चाहिए, intestine, तो आप intestine, D option को टिक करेंगे, चलते हैं next question की और, और next question question नमर fifth हमारा है, earliest evidences of social life are attributed to, मतलब यहाँ पर जो given options है, उनमें से किसके evidence हैं से मिले हैं, जो sociality दिखाते थे, या social life जिनकी हुआ करती थी, तो उन category of man का आपको हमापर specify करना है, यह question की demand है, तो actually देखिए, जो भी given options है, उनमें से जो नियंडर्थल man है, यह आज के या modern man से भी ज्यादा intelligent हुआ करते थे, इनका जो cranial ability size था, वो 1200 से लेकर 1750 cm cube हुआ करता था, और यह जो man थे या human थे, यह नियंडर्थल नाम की valley से create हुए थे, और यह मानना है कि आज जो modern man है, modern human है, उनके अंदर लगबग 2% DNA नियंडर्थल का present है, और नियंडर्थल जो इवोल हुए थे, वो Europe और Asia से create या इवोल हुए थे, बड़ जो modern human है, जो modern human की species है, वो अफ्रीका से वोल हुए थी, तो हमारा जो correct answer होना चाहिए, इनमें socialitive हो जादा थी, ऐसे evidence मिले हैं, नियंडर्थल मैन के, तो हम view option के साथ जाएंगे, और हमारा view option correct होगा, नियंडर्थल मैन, चलते हैं next question की और, ओपदाप following, which is not a vestigial organ, given option में से कौन सा vestigial organ नहीं है, तो आप सभी को पता है, कि wisdom teeth, appendix, tailbone, यह तीनो ही vestigial organ होते हैं, इनका performance अफ हमारी body में नहीं है, तो यह as a vestigial organ की तरह हमारी body के अंदर है, अगर किसी के अंदर present होते हैं तो, और हैंपर bones दिया है, तो bones vestigial organ नहीं है, तो वहीं हैंपर question पूछाया है, question के demand यह ही है, तो हमारा answer क्या right हो जाएगा, D option right होगा हमारा, हम चलते हैं next question की और, तो, जो next question हमारा 7th question है, which of the animal does not have an elementary canal, question यह पूछ रहा है कि, जो given options है animals के, उन में से किनमे elementary canal present नहीं होती है, तो given options जो है faciola, asqueries है, ankylostoma है, tinea, तो आपको अच्छे से पता है कि जो tinea solium है, वो basically intestine के अंदर found होता है, और वो suckers की through attached रहता है intestine से चेपकता है, बट जब उसे food की जूर्थ होती है, तो absorption करता है, उसके अंदर elementary canal की नीड़ नहीं है, वो अपनी body surface से absorption करता है, nutrition का या food का, अपनी growth और अपने development के लिए, तो हमारा जो answer right हो जाएगा, 7th question का वो tinea solium होगा, तो हम D option के साथ जाएंगे, चलते हैं next question के और 8th question, chem plants at night produce, chem यानि grassulation acid metabolism, जो chem plants है, यह 0-50 category है, और आपको अच्छी से पता है, जो जिरोफाइट plants होते हैं, उनमें इस्टोमेटा night में open होते हैं और day time में close हो जाते हैं, तो ऐसे type के इस्टोमेटा को हम इसको टेक्टिव इस्टोमेटा या संकेन इस्टोमेटा कहते हैं, तो खास बात ही होती है कि night में जब यह इस्टोमेटा open होते हैं तो pyruvic या phosphoenol pyruvate जो होते हैं, जो pyruvic acid से बने हैं, phosphoenol pyruvate carbon three containing compound यह होते हैं, तो यह PP CO2 से reaction करने के बाद में, पहले oxaloacetic acid को foam करेंगे, और oxaloacetic acid के बाद में यह convert हो जाएंगे, malic acid में during night time, और this malic acid stored into the vacuum, जब daytime की बात आती है तो इस्टोमेटा close हो जाते हैं, क्योंकि malic acid वहाँ पर break होकर, high amount of CO2 और pyruvic acid को synthesize करने का काम करता है, तो ज्यादा acidic nature वहाँ पर बन जाएगी, तो इस्टोमेटा close रहेंगे, उसी दोरान food का formation भी होगा, day time के दोरान लेकिन इस्टोमेटा वहाँ पर close रहेंगे, unseparated but unseparated centromere are cold, तो बड़ा simple question है, question को थोड़ा सा handle करने की जूरूद थी, chromatids एक साथ joint होते हैं, और यह chromatids जो हैं वह यह दूसरे के duplication में हैं, मतलब दोनों chromatids same type के हैं, बट एक ऐसा area जहां पर unseparation area है, यहां पर attach होते हैं point, उसको हम centromere कहते हैं यह बात आपको पता है, तो ऐसे chromatids जो same centromere से attach होते हैं, और जो एक दूसरे के duplicate condition में हैं, तो वह क्या कहलाते हैं, वह sister chromatids कहलाते हैं, जब different chromosome के chromatids की हम बाते करते हैं, तो उनको हम non sister chromatids कहते हैं, यहां पर same type के duplicated chromatids की बाते हो रही हैं, तो यहां पर किस answer के साथ हम लोग जाएंगे, हम A option की साथ जाएंगे, हमारा sister chromatids answer correct होना चाहिए, चलते हैं next question के और question number 10 हमारा क्या कहता है, in long soil, the proportion of soil particles is, मतलब हिंदी में दूमट मिट्टी कहते हैं, इसमें जो मृदा करना है, उसका ratio पूछा है, अनुपाद पूछा है, तो यहां पर जो option given है, देखिए, actual में क्या होता है, actual में क्या होता है, कि जो loam soil होती है, उसमें 40% sand होता है, 20% clay होता है, और 40% उसमें silt होता है, तो यह एक ratio होता है, actual में sand का, लेकिन हापर given option में से, कोई भी मैच नहीं कर रहा है, absolutely, मतलब पूरी तरह से accuracy नहीं है, accuracy नहीं है, accuracy नहीं होने के विए सब किस option किसा जाएंगे, तो जो near about answer होगा, तो 50% sand, 50% में clay भी आएगा और silt भी आएगा, तो हमने कहा था कि 40% sand होना चाहिए, तो 40 से थोड़ा सा उपर है, तो हमारा जो more correct answer हमें लग रहा है, वो क्या है, वो D option correct लग रहा है, तो चलते हैं हम next question की और, which of the following is flying fish, shark, chimera, latimeria, exocytus, तो exocytus, शीदा से direct question पूछा है, flying fish, बड़ा famous है, तो exocytus flying fish होती है, चलते हैं next question की और, question number 12 हमारा क्या कहता है, ओप the following which animal exhibits retrogressive metamorphosis, तो देखिए, आप जानते हैं, retrogressive metamorphosis, जो होता है, वो हड मानिया में होता है, हड मानिया, तो हम किस answer के साथ जाएंगे, हड मानिया के साथ जाएंगे, बी option हमारा correct होगा, इधर ampioxus में नहीं होता है, या ब्रेंक्योस्टोमा भी कहते हैं, तो हमारा answer correct है, हड मानिया है, और चलते है, next question की और, which type of joints are found in the pectoral and pelvic girdle of frog, from the following, देखे, according to me, इसका जो answer more correct होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, बोल and socket होना चाहिए, बोल and socket, ये इसका answer होना चाहिए, चलते हैं, next question की और, the blood of ferrituma is red, due to presence of, जो earthworm या फेरिटुमा का जो बलड होता है, वो red होता है, किसी बैसे red होता है, आपको अच्छे से पता है कि, earthworm के अंदर भी hemoglobin होता है, और, उसका color जो है red होता है, बलड का, लेकिन, आप जानते हैं कि उसका जो बलड होता है, प्लाज्मा में solubilize होता है, dissolve होता है, ये बात आपको अच्छे से पता है, जो प्लाज्मा में dissolve होगा, तो इसका मतलब, वो cell के अंदर तो नहीं होगा, तो क्या होना चाहिए, intercellular cell के बीच में हो सकता है, तो intercellular, इसका more correct answer होना चाहिए, तो चलते हैं, हम कि option के साथ जाएंगे, c option के साथ जाएंगे, intercellular hemoglobin, not inside the cell, ये intercellular more correct answer होगा, तो चलते हैं, next question की हो, जिनोफोर is the name of, जिनोफोर को हम nucleoid भी गहते हैं, जिनोफोर को हम nucleoid भी गहते हैं, और आपको अच्छे से बता है कि जो जिनोफोर होते हैं, वो double standard circular DNA को कहते हैं, जो सभी prokaryotes में present होते हैं, वो चाहिए, archibacteria है, या eubacteria है, माइकोपलाज में है, या ectinomyces members है, तो इन सभी में present होते हैं, यहां तक कि cyanobacteria है, तो इन सभी में, यह सभी prokaryotes होते हैं, kingdom monaria में taken किये गए हैं, यह सभी kingdom monaria में taken किये गए हैं, तो जिनोफोर, क्या है actually, वो बैक्टरिया का जो DNA है, उसको हम जिनोफोर कहते हैं, इसका दूसरा नाम nucleoidy भी है, तो हमारा answer क्या, right हो जाएगा, B option correct होगा, DNA bacteria, यह double standard circular हुआ करते हैं, इस बात का आप धियान रखेंगे, next question क्या है, elators of mercantia are, देखिए, पहले तो आपको यह पता होना जाएए, कि mercantia में elators होते का हैं, mercantia की जो main plant body होती है, वो gametophyte होती है, यह जो food बनाने वाला part होता है, उसको gametophyte कहते हैं, और उसकी upload होती है, लेकिन जब उसमें sex organs develop होते हैं, उसके थैलस के उपर, तो वो sex organs measure होने के बाद में male and female gametes को develop करते हैं, mercantia में male body अलग होती है, female body अलग होती है, तो यहाँ पर आप देखते हैं कि male sex organ को anthridium बोला जाता है, female sex organ को archegonium बोला जाता है, तो जब इनके gametes develop होते हैं, तो आपस में fusion करेंगे, इना presence of water, fertilization होगा तो जाइगोड बनेगा, जाइगोड से अब embryo बनना शुरू होगा, लेकिन यह embryo जो होगा, इस embryo का development जब होगा, तो उसी को हम कहते हैं, sporophyte कहते हैं, उस sporophyte के अंदर, कुछ specific दो टाइप की cells ऐसी होती है, लेकिन जो spor mother cells होती है, वो division करके, कौन से वाला division करके, मियोसिस वाला division करके, एक cell से चार cell बनाती है, जिनको हम sports कहते हैं, हैना, tetrad sports बनाती है, वो सभी के सभी haplode in nature होगे, बट हम जब उधर हमने बता था कि elater mother cell जो बनती है, जो sterile in nature होती है, वो अगर division करेगी, तो मियोसिस डिविजन को फॉलो नहीं करेगी, वो माईटोटिकली डिवाइड होगी, वो माईटोटिकली डिवाइड होकर, वो बहुत सारा numbers क्या बनाएगी, इलेटर्स बनाएगी, तो माईटोटिकली में कभी पी chromozome के number में कोई चेंज नहीं आएगा, उसी इप्लोडी हमारा करेक्ट होगा डिपलोड एंड हाइग्रोइसकोपिक यही इसका आंसर राइट होगा चलते हैं नेक्ट को कॉश्ट नमर्ट सेवंत इन दा ओरिजन ओप इस्पीज बाई डार्विन दा कॉंसेप्ट ओप कॉंपिटिशन वोज टेकन फ्रॉम विच ओब दा फोलोईं त तो यह फ्रॉम गलवन उन्हें कहां से लिए है गिए साइंटिस्ट कौन थे हो तो किसको नों ज्यादा फोलो किया है तो देख़िए call टु मैं अभर्विन ने फोलो किया था ओट्यारमालतास को keeps us ऑगश ऑर वहलेस ने इनकी साथ मिलकर काम किया था इस निचिर Cinnamon के लिए तो जिसमें concept of competition की बात है की गई थी तो यह थोड़ा सा question जो है controversial है इसमें a option भी और d option भी दोनों है तो इसमें से जो more correct मेरे को लग रहा है वो a well as होना चाहिए तो हम a option के साथ जाएंगे a well as तो चलते हैं next question की ओर हमारा next question के question number 18 है क्लिवेज इन फ्रोग इज तो देखे मैंने एक वीडियो बनाई थी फ्रोग विद एम्डियूनिक डवलमेंट के ऊपर बाइनटा क्लासिज में तो उसमें मैं इस question को discuss किया है उसमें से दो question उस वारी जै क्लास में से आये हैं तो लब अदे घंटे के वो वीडियो थी तो उ क्या है होलो ब्लास्टिक एंड अन इक्वल इसको मैंने पूरी तरह से एक्समें भी क्याता हूं पर तो जिन बच्चों को इस question को बहुत अच्छे से एक्समें करना है तो इस वाली वीडियो को देखेंगे वहां से आपको पूरा concept के लिए हो जाएगा तो इसका अंसर क्या चलते है next question क्यों और 19th question हमारा क्या कहता है soil water absorbed by plants is cold जो soil water है जो प्लांट उसमें से पानी को absorption करते हैं तो कौन सी category of water है जिसको वो absorb करते हैं अव फ्रोशित करते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो total amount of water है soil के अंदर जो भी पानी जमा होता है रिनी वोटर से आकर जो water table में जाकर खटा होता है उसे को गरीवे टेशनल वोटर भी कहते हैं total amount of water भी उसको हम कहते हैं तो उस water के लिए ट्रम दी गई है उसको होलार्ड कहते है होलार्ड उसमें से जो पानी plants को available हो रहा है capillary water वो कैटेगरी होते है उस capillary water को यहां पर जो ट्रम है उसमें उसको क्रिजार्ड कहते हैं क्रिजार्ड है ना तो जो क्रिजार्ड के बाद में जो बाकी remaining amount of water है जो plant को available नहीं हो पाती है उसको इकार्ड कहते हैं तो यहां पर ध्यान करना है हो सकता है कभी आने वाले एक लेने के बाद जो remaining water होता है उसको हम एकार कहते हैं टोटल amount को भूलार कहते हैं और जो plants पानी को ले रहे हैं जिस पानी को ले रहे हैं उसे पानी को हम क्रिजार कहते हैं तो हम किस option किसा जाएंगे हमारा first option अनि एराइट होगा 19 का चलते हैं next question की और question number 20 हमारा क्या कहता है who described the annual recurrence of rust of wheat in India देखे पहले पता होना चाहिए कि रस्ट क्या है wheat plant पर disease cause करने वाला rust disease cause करने वाला एक fungus है उसका नाम है Paksinia तो Paksinia के अंदर वह हेट्रोसाइकलिक फंजाई है Paksinia Grimini strategy का उसको कहते हैं और यह जो फंगस है यह मुश्ली Grimini family के members पर अटेक करती है डिजीज कोज करती है लेकिन इन में से जो common end का और wheat plant है wheat plant पर disease cause करती है उसी को रस्ट disease on wheat कहते है तो डॉक्टर केशी मेथा ने रिकरंस रिकरंस ओप रस्ट इन या ओन wheat plant इन इंडिया के उपर उन्होंने काम किया बहु ज़्यादा और यह जो पक्सीना है यह एक्चल में आप जानते हैं कि बेस्ट व्माइश सीटी जे क्लास होती है फंजाई की उसका एक मेंबर है जिसमें अगरिकेस भी आता है अश्टी लगो भी आते हैं तो उसका एक मेंबर है और इसको रस्ट फंजाई नाम से जाना जाता है केसी मेतने शूपर काम किया तो बहुत सारे स्पोर्स इसमें होते हैं दो होस्ट होते हैं जिस पर यह अपनी लाइफ साइकल को पूरा करता है यह फंगस एक तो होस्ट है वीट प्लांट मैंने भी डिसकस किया दूसरा होस्ट है एक प्लांट है जो हीली एडियाज में मिलता है बार बेरी प्लांट बार बेरी है और वीट मोनोगोट प्लांट है तो इसके स्पोर्स होते हैं जो अपनी लैब में यह डवलप करते रहते हैं तो इसका आंसर क्या होना चाहिए केसी मेहता केसव चंद्र मेहता केसी केसी मेहता चलते हैं नेक्स्ट कोशन की और और नेक्स्ट कोशन हमारा 21st के है प्लेक्या स्टेज इस फांडी लाइफ साइकल ओ तो बड़ा इंप्रोटेंट कोशन है और सीथा कोशन पूछा है दिए हैं कले माईडमोनस वोलवक्स इलो तुलिक्स इस पाइरो गाईरा तो देखें पलेक्या स्टेज कहिने कहीं वोलवक्स में डिखाई देती है उसमें बहुत सारा सेल्स जो है वह को लोनी में रहता है और उस कोलोनी के अंदर भी मोर दैन वन ज़ण तो जब वहाँ पर नहीं को डॉल आप करते हैं तो उसमें एक फेल पोर बनता है और उसमें फिर एक कैविटी बनती चली जाती है उस कैविटी के अंदर बहुत सारा सेल्स मुल्टिप्लाइ करता हो चला जाता है तो उस टाइप की स्टेज को पलेकिया स्टेज कहते हैं और ऐ तो आपको पता है कि जो राइजोफोर होता है कि यूनिक इस्ट्रक्चर है स्लिजी निला के अंदर जो प्रिमिटी ट्रेड़ फाइट के अंदर आता है और इसमें रूट और इस्टैम दोनों के फिचर्स देखनों को मिल जाते हैं तो आंसर क्रेक्ट क्या हो जाएगा डि 23rd question हमारा क्या कहता है which is not true about glycolysis तो आगे बताने से पहले मैं आपको समझा देता हूं कि glycolysis को हम EMP पात्वे भी कहते हैं और MDN मेर हो पार्नेस पात्वेस पो बोला जाता है यह एन अरोबिकली प्रोसेस होता है और इस इसमें जितनी भी लिविंग तिंक्स है उनकी सभी इसमें प्रजेंट होता है इन अपसेंस ओप उक्सिजन चाहिए युकरियोट से प्रोकरियोट से तो इंपर्टेंट थींग है किसमें कुलुकोज का कंपलेट ओक्सिदेशन नहीं हो पाता है इन इस केस गलुकोज ब्रेक डाउं इन्टू मोलेक्यूल्स ओप पायरिविक पायरिविक असिर कार्पन थी कंपाउंड होते हैं और गलाइकोलैसिस में जब कुलुकोज पुरी तरह से ओक्सिदेश नहीं हो पाएगा तो इसमें केवल आठ एटीप ही फोर्म हो पाते हैं टोटल टैन एटीप बनते हैं बट टू एटीप इनिशली उटिलाइज हो जात है कि अगर्स ओनली इन एंड अजरुबिक और उटेंजिम्स तो यह वाला ऑफ्सन तो उग्लत है उगलीत वह पूच रहे हैं हमारा आंसर क्रेक्छिट क्या हो जाएगा एफ स्थोच्ट होगा यह सभी होता है यह सभी होता है यह सही है हमारा सु प्सन और डिश्ट औक्र है इन पैलीमोन इघ इस्टेटोसिष ते प्रजाइन है रिडिन वीडिन HOW इसे एक बेंडिश है किवन साथ में से जिन Want के अंदर इस्टेटोसीष प्रजाइं होते हैं जो सिंग डिफैंश का उते संके हो, यूकियोबोव में नुकलियोपोलाजम के अंधर hoodies होते हैं और न group görd vein के लिए जो chemical सब्सक्राइब होता है वह है बिल इस तो आफिश में कुछ आइसा काल आती है जैसे की लाइसी हिड्ल एशीन, button उसमें four units use होती है जो octomers में involved होती है जैसे कि H2A, H2B, H3, H4 पर जो एक फिफ्ट नंबर की unit होती है हिस्टोन की उसको हम H1 हिस्टोन कहते हैं वो binder का गाम करती है तो यहां पर हम कह सकते हैं कि नुकलियोजोम को synthesize करने के लिए DNA plus stones use होते हैं तो हमारा C option correct हो जाएगा हम C option की साथ जाएंगे चलते हैं next question की और question number 27 हमारा क्या कहता है if human blood mixed with anticoagulant is centrifuge अगर human blood को mix कर दे anticoagulant की साथ में और इसको centrifuge कर दे तो bottom पर कौन सबसे पहले में सेटेल होगा साइटिफीज ट्यूब के अंदर यह कोशन की डिमांड है तो इरित्रोसाइट्स दिया है लिकोसाइट्स दिया है प्लेटलैट्स दिया प्लाजम तो यहां पर आप देखते हैं कि जो जो आप सेंटि फ्यूज करते हैं तो उस वाले केस में यहां पर जो सबसे बोटम पर जो सटेल होगा वार इसीज होगा उसे उपर प्लेटलैट्स उसे उपर डबलो बीसीज और सबसे उपर प्लाजमा तो हमारा जो आंसर करेक्ट होगा वो ए ओप्षन के साथ तमझाएंगे एरिथ्रो साइट्स यानि हुमन आर वीसीज चलते हैं हम नेस्ट कोश्टन की ओओ 27th हमारा कोश्टन क्या कहता है the cohort of Bantam Hoeker is equivalent to present day मतलब जो बांतौ होगर ने अपने ऐसा क्लासिफिकाशन को यूज किया था तो उन्होंने कोहर्ट तरम आज हम किस तरम को बोलते हैं तो यहां पर दिया गया है कि वहां सा एसा यूनिट है जो कोहर्ट के लिए इस्पेसिफिक बैठेगा या सही बैठेगा तो देखिए बैंतम हुकर ने नेचरल सिस्टम ओप क्लासिफिकेशन दिया था और अपने क्लासिफिकेशन में सीड़्ट प्लांट्स को तीन कैटेगरी में रखा डायकोटिलिटन्स, जीमिनोस्पम्स और मोनोकोटिलिटन्स में तो एक थी उनकी जैनरा प्लां टेरं उन्हों इस भूक को तीन वोल्म में रखा 1862 से 1863 के बीच में उन्होंने डाइकोट फैंपली जो बनाई वह 165 फैंपली युन ने रखी जिमनों इसमें तीन फैंपली को रखा और मोनो कोट्स में 34 फैंपली को रखा और उन्होंने जिसको हम आज ओरर कहते हैं उसको उस टैम पर कोहर्ट बोला उन्होंने क्लासिज इस जैसे आपने सुना होगा पोली पिटेली गेमो पिटेली तो और उनक्लासिज के पर उन्होंने ओर बनाए थे उन्होंने कोहर्ट नाम दिया था उस टाइम पर तो हम भी आंसर के साथ जाएंगे हमारा भी ओप्शन क्रेक्ट हो जाएगा ओडर चलते हैं नेक्स्ट कोशन की वो 28 कोशन हमारा आगे है 28 कोशन हमारे क्या कहता है दा प्रिंसिपल फंक्शन ओप इन पैकेजिंग ओप मैटिरेल्स टू डिलिवर टू दा इंट्रा perpendicular targets और to secret outside the cell, cell के अंदर वो कौन सा specific organally है जो मटियल्स की, पैकेजिंग जो मटियल Trent होता है वोकिकी पैकेजिंग में काम काम आता है और उसको डिलिवर करता है ये तो propose टूरीन टूर्ट पर यह से से बार उसको स्कु Chanel आओट करने का काम करता है तो वो कौन है वो गोलजी बोली कमें फंक्शन होता है सिक्रिशन वो इस्मूथ वैसिकल से साथ करता है जो सिंध हो च्रिप करते Bennett को अन्जाम का काम करती है तो हम भी और सोगें चलते हैं नीच कोशन की और 29th question हमारा क्या कहता है dissociation curve of hemoglobin is आप सभी को पता है कि जो dissociation curve of hemoglobin होता है वो pH, temperature, CO2 concentration, O2 concentration इनके उपर depend करता है तो यह जो होता है इसका जो rhythm होता है वो slow, fast और stable, यह वो S-shape में चलता है तो यहाँ पर sigmoid graph आप आजाना चाहिए हम D option के साथ जाएंगे sigmoid तो next question हमारा 30 question है tinidium of unio are of which type जो unio है तो उसमें tinidium किस टाइप का होता है given option में से given option जो दिया है देखे, actually मैं आपको पता है कि unio जो है एक fresh water इसको musel कहते हैं यह molluska phylum का organism है और जो मोलस्का को जो classes में divided किया गया है 7 classes में जैसे monoplacophora, a-placophora, polyplacophora, scaphophora, gastrophora, palikiphora, and cephalophora यह ऐसे करके 7 class दी गई है इन में से जो एक important class है जिसको पहले की पोड़ा या बाई वाल्विया या लैमिली ब्रैंकिया भी कहते हैं यह जो लैमिली ब्रैंकिया class रखे गई है वो specificity की वज़े से रखे गई है यूनियों के अंदर जो गिल्स होते हैं उनके जो फिलामेंट्स होते हैं और लैमिली जो होता है वो यूनाइट हो जाते हैं क्लोजली उनाइट हो जाते हैं और गिल्स इस्ट्रुक्चर जो है वेरिज करती है वाइडली और ऐसे टाइप के गिल्स के कॉमिनेशन जिसको हम तिनीडियम बोल रहे है उस टाइप के टीनिडियम को हम यू लैमिलो ब्रैंग कहते हैं या ये यू लैमिलो ब्रैंग की टीनिडियम कहलाते हैं इनकी वज़े से क्लास का नाम रख है लैमिलो ब्रैंग क्या तो यू निया इस केटिगरी में आते हैं इनका काम फीडिंग भी हो सकता है और अब साहथ हो सकते हैं दो तरीक्रेसे फवंक्षन कर सकता है फी driven एड ब्रीधिंग है को हम किस अप्शन के साथ जाएंगे तो ए यह यू लैंड को ब्रेंट के साथ जाएंगे हमारा व Lust को जाएगा यू ने ब housema हमारा क्या थातरों स्रびस्ट को संथ हमारा क्या बहुता है एंडो थेल्यम इिफिर्ड टू Rough यहांपर एंडो ठीलियम दिया है और यह नाम और सब्सक्राइट होगा एंडोथिश्यों वह से अंध्र में उता है और नेक्स कोश्चन के और 32 कोश्चन में क्या कहता है थिए थिए थो मॉर्गन या थो माशन्ट मॉर्गन यूज्ड विच ओफ दा फोलिंग फॉर्म पोर्म फोर्म ऑफ इस वर्क ओन जानेटिक्स थो में अपना जो वर्क है वो इस पेसिपिकली किस अनिमल या और गिनिजम के अपना वर्क के आपको अछसे से पता है कि ट्येश्च मॉर्गन ने मुटेसन को देने का काम किया है और उनकी आई से मिलीटीड उन्होंने करेक्टर लिए थे तो दोसी एको हम ऊप्रूट फ्लाइब है इसका पुरा नाम है दोसी मेलेनो गैस्टर है तो हम एंसर की साथ ज सब्सक्राइब वोगा तो से हैं की और नेक्स्ट कोशन तर्ट थार्ट थाइवर स्थाइब्स हमारा क्या कहते हैaries में नहीं फॉर नहीं हो जाता नहीं नहीं मों हैं मुण असे पते हैं को कि यह से तो स Ohh ho कि और कोशन नमबर 34 क्या कहता है बोट्राइडल टीशू इस दा करेक्टरेस्टिक फीचर ओप विच ओप दा फोलोईंग तो देखिए बोट्राइडल टीशू आप जानते हैं कि एनी लीडा में आपने पढ़ा होगा एनी लीडा में आपने पढ़ा होगा लीच के बारे में तो लीच को में हीरुडिनेरिया भी कहते हैं तो बड़ा इंपर्टेंट कोशन है इसके आने के समभावना बोल लगभग सभी एक्जाम में रहती है चाहे वो तीजीटी है या पीजीटी आजीए है तो एक्चुली में बोट्राइडल टीशू जो होते हैं वो फैट इस्ट परफॉर्म करते हैं और जो लीच के अंदर सिलोमिक इस्पेस होता है वो मोशली बोट्राइडल टीशू से ही फिल रहता है तो इस बात का अप ध्यान रखेंगे तो हम किस ओप्शन की साथ जाएंगे हीरुडिनेरिया लीच की साथ बजाएंगे हमारा नेस्ट कोशन के है औरियू इसीज इन और अरीयलिया इस्पेसिज द्ला एक्सहेलं वोटर कूरंट रिटर्ण थ्रू और एलिया में जो वोटर कूरंट ऑू इनमें गिवन उप्शन में से किनके तूपर ओप्सिंज ने होगा है किया है पर रेडियाई यहीं आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा एक करेक्ट पर डेखते हैं कि और इंटरीडियाई है यहां से फिर वोटर इस्टोम्क में एंटर कर जाता है तो हम अप्षन के साथ जाएंगे 36 कोश्टन हमारा क्या कहता है तो गियुट ऑप्षान में से आपको बताना है कि जो लेखल जीन से और लाजली रिसेशिव परफॉर्म कर रहे हैं तो कौन से अची स्टेट है जिन में से यह स्टेक करेगा तो आप जानते हैं कि होमो जागेस कंडिशन वी अपने आपको परफॉर्म कर पाते हैं तो आंसर क तो ऑपने के घंगेस क्किल शायिक निलती काम करती है तो एबरीन को स्टेकमी टैथ हो जाती है चांसे रहे हूं अपने छेखेस आता है तो अन्हां पर जीन को सितरिम कर बनें तो गिंद कहते है तो और होमो जाय को सिटी देखनों को मिल जाती ए अम है advT यह विह स्कते हैं शिकिल सैल एक क्षेमें को हर औरसों और सबसاع My Saturday वह मुएफर कर सकता है नीन वह तो ओक्सटों के वह तो यग ऑप्र शल्स कोर सकते हैं थी आप इसSí ke अपरिप ल मुणों पर लिक और ऊकर और सकते हैं झावर अमगा-ई तरे निए परहता है उद यह तो ओ बान पराइट परामिड़ तो देखेए करियें थोड़े सब्सक्राइब कि कोर्या helium पूराइट पुरे से नहीं की अरिकोस्न की दिमांड विह कि गिवन उस्फें में से कॉन अप राइट है देखा जाये तो आप कटनीशन लगाकर सभी में अप राइट हो सकते कि किसमें औरत होता है हमेशा तो हम सिय ओप्षन की साथ जाएंगे हमारा सी और इंथे जो फेम्राशी होता हूं अलवज क्या होते हैं वो ओल से आंलो इस अपराइट ही होते हैं तो हम सी आंसर के साथ जाएंगे चलते हैं के नेष्ट कोशन की ओर कि चीफ फंक्षन ऊप पैडि चलेरी ओप स्टारफिस इस यह कोशन भी बड़ा कंट्रोवर्सियल है क्योंकि इसमें की फंक्षन पहुचा पेडी सिलेरी का को पता है कि पैडी सेयरी कि इस्टार फिस के अंदर वो क्लियर करते हैं डेब रिस को बाई ओपनिंग एंड क्लोजिंग यह काम उनका होता है क्लीन करते हैं तो क्लिंसिंग उनका फंक्शन हो सकता है दूसरे वो डिफेंस का काम भी करते हैं तो अबर क्लिंसिंग और डिफेंस दोनों ऑप्शन तो हम अभी cleansing की तरफ चल रहे हैं cleansing को मान के चलेंगे कि जो जादा हमें राइट लग रहा है वो cleansing लग रहा है बट इसका काम defensing का भी होता है तो चलते है next question की और next question क्या है हमारा 39 the tail of the sperm is made from which of the following the sperm की टेल है वो given option में से किसकी बनी होती है तो यहां पर जो more correct answer है वो centriole लग रहा है जो more correct answer है वो centriole हमारा लग रहा है तो हम D option के साथ जाएंगे और चलते हैं फिर हम next question की और 40 question क्या कहता है which of the following is degradable pollutant तो देखे मरकरी दिया है trace metals दिया है इस्टील दिया है domestic sewage दिया है तो जो उपर वाले तीन उप्सेंस है वो डीडिवल नहीं है लिए जो domestic sewage है वो कुछ समय के बाद degradable हो जाता है तो हम किस option के साथ जाएंगे हम D option के साथ जाएंगे domestic sewage चलते हैं next question की और कोर्शन नमर्फोर्टीफर्श्ट हमारा क्या कहता है motile cells with phalazula are all together absent in जो motile cells है अग फ्लेजिला है तो पुरी life cycle में गिवन ओप्सन में से कि इनकी life cycle में ये परजेंट ये फांट नहीं होता है तो वो किवल साइनो बैक्टिरिया साइनो फाइसियन मेंबर से जिनको ब्लू ग्रीन एलगी भी गहते हैं इनकी पुरी life cycle में कोई भी motile cells present नहीं होती और खाजबात ही होती है कि ये जो बैक्टिरिया और टोटली फोटो सिंथेटिक इन नेचर तो हमारा ऑप्शन क्या होगा साइनो फाइसियन हो जाएगा चलते हैं नेस्ट कोशन के ओर फोर्टी सेकंड कोशन हमारा क्या गाता है एक काविटी फोर्मड बाई डिसिंटिग्रेशन ओ प्रोटोजाइलम ट्रेक देखेंगे इस बात का जन्वचों ने मेरी जो मैने 2010 की जो लाश्टे पेपर की मैंने वीडियो बनाई थी एक्सक्वलेशन के साथ में उसमें मैं इस वाली पोशन को डिसकस किया है तो आप वहां से इस वाली कोश्टन को अच्छे से एक्स्वलेशन कर सकते हैं समन सकते है तो जिन बचनों इस वीडियो को नहीं देखा वो बड़ा इंप्रोटेंट है उस वीडियो को देख सकते हैं उसमें से भी कोई कोशन इस वाले एक्जाम में आई हैं मैंने देखा हैं तो चलते हैं नेक्स कोशन के और 43 कोशन क्या कहता है और दा फॉलोइंग विच इज दा फ उप्सन में लग रहा है मुझे वो अड्रेनील उप्सन सही लग रहा है यह एक फिनोलिक होर्मोन है एड्रिनेलीन तो यह उप्सन इस ग्रेक्ट चलते हैं नेक्स कोशन की और विच ओवदा फॉलोइंग स्टेटमेंट इस ट्रू डिगार्डिंग दा नॉपलियस लार्व तो जो थो सब्सक्राइब कि जो यह नॉपलियस लगार्वा है उसके डिगार्ड में अगरम देखा जाए तो कौन सा स्टेटमेंन ट्रू है तो बोथ एंटिनुल्ज एंटिनी और बाइमेरस इंटिनूल्च इंटिनी और बाइमेरस कोट्ट यहां पर डी ओप्सन लग रहा है तो हम डे ऑप्सेन के साथ आएं किया कि बोथ एंटेनोल में बोथ एंटेनी एंद मैनदिबंच उर बाई मेरस सामुझ छो लप कर तो चलते हैं डेस्ट कोशन की ओर लेक्ष old क 확진 हमारा क्या है 45 प्कॉशन हाथ 홈 स्टेटमेंट माल्टोज में इस्टार्च को अब गलते हैं लिए तो यह जयात है कि यह ठीच 6.78 के आसपास होती है जो pH of saliva है तो यह भी गुलत हो जाएगा next option क्या है coloride ions are essential for the activity of salivary amylase तो यह बात बिल्कुल सही है salary amylase के activity के लिए coloride ions बिल्कुल essential होते हैं तो हमारा जो option correct बैट रहा है वो one and fourth वाला सही बैट रहा है तो हम किस option के साथ जाएंगे हमारा first option correct होगा that means one and fourth are correct तो चलते है next question क्यों next question हमारा क्या कहता है पाईला is adapted to lead given option में से पाईला किन conditions में adapt हो सकता है तो देखे पाईला के पास pulmonary sac होते हैं जब वो land पर survive करते हैं तो pulmonary sac के help से breathing करते हैं respiration करते हैं लेकिन जब वो equity condition में होते हैं तो gills की मतद से respiration activity को फोलो करते हैं तो दोनों कंडिशन को adapt कर सकता है तो हम C option की साथ जाएंगे amphibious तो चलते है next question के 47 question हमारा क्या कहता है 47 question which fungi can defect which fungi can detect copper interest and used in biases मतलब कोपर की बहुती कम quantity को trace कर लेता है और बाइसेज में ये यूज होता है ऐसा कौन सा फंगस है तो according to me इसमें aspergillus niger एक ऐसे species है जो detect कर सकती है जिंग को कोपर को small traces में भी और उनका यूज बाइसेज में भी होता है तो इसका अंसर सी करेक्ट होना चाहिए aspergillus niger चलते हैं next question की ओर 48 question हमारा क्या कहता है the angiosperms were developed in जो angiosperms है वो कब developed हुए थे तो यहां पर देख कंडिसन यह है दो तरीके से question को put up किया सकता था अगर question आपसे पूछता है कि एजोप angiosperms जो आपसे एजव एजोप angiosperms पूछता है मतलब क्या होता कि अंजव ज्यादा ड़लप कब थे उनका दोर था तो तब आइसार आजा जाता सीनोजोइक एरा but यहां पर question यह put up किया है कि angiosperms were developed in कब developed in कब ड़लप हुए यह कब विक्षित हुए कब उनका origin हुआ, तो answer क्या आजाएगा, Mesozoic Era answer आ जाएगा, Mesozoic Era की साथ हम जाएगे, actually Mesozoic Era में, जो first angioswarm है, वो developed हुआ, वो भी किसमे, Crittaceous period में हुआ, किसमे, Crittaceous period में, Mesozoic Era के, यह developed हुआ था, तो हम answer क्या लगाएंगे हैंपर, हमारा answer correct हो जाएगा B option Mizozoic era चलते हैं next question की और question number 49 हमारा क्या कहता है about 80% of the glow mirror filtrate is reabsorbed in the तो ये बात सब को पता है और ये बात में उस वाले मैं अपनी पुरानी क्लास में भी बता चुका हूँ 2010 वाले paper में ही जो मैंने वहापर explain किया था तो PCT में 80% glow mirror filtrate reabsorbed हो जाता है आपको ये बहुत अच्छे से पता है तो हम किस option की साथ जाएंगे हम ए ओप्शन की साथ जाएंगे proximal convoluted tubules PCT चलते हैं next question की और और next question 50th question हमारा क्या कहता है of the insects which takes its food after liquefying तो कौन सा ऐसा इंसेक्ट है given option में से जो एक्चल में अपने फूड को लिक्विड करके तब ग्रहन करता है तो देखिए इसमें अलग अलग आइडिया आइडिया आजासे भी के लेकिन एक्चल में क्या होता है जो फ्लाइज होती है house flies वोममिट करती है, अनने सलाइबा को और जो उनका डाजेश्टी मेंट्र्यल होता है उस पर वोममिट करती है अनने सलाइबा को वो उसको लिक्विड कर देती है, और तब उसको उसको यूज करती है तब सक करती है इसको तो that means हम कह सकते हैं कि housefly ही ऐसे insects है जो लिक्वीफाइंग के बाद ही लिक्विफाइंग के बाद ही अपने अ फूद कंटेंट को वो घ्रेंड करती है लेती है तो हम किस आंसर के साथ जाएंगे एज ऊपसन के साथ जाएंगे housefly की साथ चलते हैं next question की और next question हमारे क्या कहता है 51st question which of the following is cold amber actually में जो given option दिये हैं वो codons दिये हैं and codons always triplet codons हमें सा triplets होते हैं और codons की language को देने वाले कोन होते हैं mRNA होते हैं जो DNA से ही transcription होकर बनते हैं तो इसो codons है total codon 64 होते हैं उन में से तीन codons ऐसे होते हैं जो terminating codons या stopping codons या non-sense codons कहते हैं because they have no any information of amino acids इनके पास amino acids की कोई भी information नहीं होती अगर इन में से कोई भी codon ribosome पर आ जाता है तो it terminates the protein synthesis के protein synthesis के condition को terminate कर देता है इस्टोप कर देता है इसलिए इनको stopping codon वो ला गया है तो तीन stopping codon होते हैं कौन-कौन से U-A-A, U-A-G, U-G-A, जो U-A-A होता है उसको ओकर कहते है O-C-H-R-E, जो U-A-G होता है उसको U-A-G होते है उसको ember कहते हैं जो U-G-A होता है उसको ember कहते हैं U-M-B-E-R, ember तो यहाँ पर ember पूछा है तो ember के लिए जो codon-कौन होगा उन होगा? U, A, G होगा U, A, G तो हम C option के साथ जाएंगे हमारा C option correct होगा U, A, G चलते हैं next question की और 52 question हमारा 52nd question हमारा किया कहता है which of the following is a primary air pollutant primary air pollutant हो होते हैं जो directly तो चो directly atmosphere में create होते हैं जैसे यहाँ पर जो फिर्स्ट option है ozone in troposphere ये secondary pollutant है जो ग्राउन पेड ट्रेवल करता है, यह secondary pollutant सब गोल जो होता है वह कोंश्टि पेशन भी हो जा इस को चाहिश ब्होंट से इसको उप्टिन किए जाता है तो रेक्पषन होगा व Six दीघ है यह यह आशको तो प्लांट बोडी आविय और जो होता है उसमें गमिंड्यापार। जो है यह मुन करेंधिया जो है और सकती है लिछ सब्लोंस्ट शलिएक सालब्लेधा सल्दिवान चते हैं फदिश जोर रहते टर टों मेंने Caleb 00 sir तो ऊसको वेंटिर कहते हैं और वेंटिर ह outdated जब वे housing में Linux और झाते हैं जब वेंटिर परिग सहनु चुका होता है तो वेंटिर हुआख बन जाता है पहले है था 5 to 11 बन गया अब उन्हीं गया देंटी बन गया है wall of the eventer से बनाएं तो wall of eventer को ही हम यहाँ पर correct answer मालेंगे D option हमारा correct हो जाएगा चलते हैं next question की ओर solute potential इनि si s is always देखे आपको पता होगा आपको पहले पता होना चाहिए कि water potential क्या होता है तो water potential का एक formula आपने पढ़ा होगा water potential इनि si w is equal to si s plus si p इसकी negative atmospheric pressure value होती है तो आप देखते हैं कि solute potential is always to answer right हो जाएगा negative हाँ ध्यान खना है कि अगर water का movement होना है cell to cell तो less negative से more negative की ओर movement होता है में सा movement of water from cell to cell that means from less negative to more negative इसका मतब किया है high water potential towards the lower water potential ओक formula क्या होता है si w is equal to si s plus si p in this case si s is always negative in value तो आप a option के साथ जाएंगे हमारा a option correct हो जाएगा negative चलते हैं next question की और sapwood is also known as देखे सैपूड आपको पता है कि जब plants में secondary growth होती है dicots में तो वैस्कूलर केंबियम से वहाँ पर सेकंडरी जाएलम से इंतेसाइज होता जाता है और सेकंडियंड जाएलम के वूड वोलता हैं और二 टाइपी होती है जो इनिशलिः फोर्म्ड वूड है फ्रिमदा वैस्कूलर केमिम जो वैस्कूलर केमिम से अभी नीवले डेलोफ होती जा रही है वोड उस वाले सेकंड़े जालम को उस वाली वोड को हम सैपूड कहते हैं और सैपूड का अधरनियम अलबर नम है जो वूड बहुत पुरानी हो चुकी है तो वह वाली वूड जो सैपूड थी कभी अब वह वूड कनवर्ट हो चुकी है किसमें नोन लिविंग लिगिनीफाइड नोन नोन बें की टों हो चुकी है सवड़ाग कोश्य कंपट ऊज्वर्ट हो चुकी है ऊस वाली वूड को हा मैं हां अयह द्यूर मेर दयर यूर अम ईन लेकिन यहां पर क्या बॉला आहिए हम पुचआ हैं सपूड के बारे में बN पूचाइग तो सैपू एलबरनम की ओर तो मारा सी ओप्शन क्रेक्ट हो जाएगा चलते हैं नेस्ट कोश्टन की ओर 57 कोश्टन क्या गाता है और चिल आप ब्लू डाई इज ओप्टेन फ्रेम तो गिवन उप्शन में से कौन सा ऐसा मेंबर है यानि लाइकेन की कैटेगरी है जिससे और चिल डाई को जह है यूज ओप्टेन किया जाता है तो ग्योन प्शन में से हमारा डी ओप्शन है इवर न्या पूरू नेष्ट्री वाला ओप्शन हमारा करेक्ट होगा तो हम डी ओप्शन की साथ जाएंगे चलते हैं हम नेक्स्ट कोश्टन को और 57 के बाद हमारा कोश्टन आता है 58 इन पी प्लाउन्ट जो है वह वो लेग्जिलरी इंब्रीकेट एस्टिवेशन होता है इसको वैकजिलरी इंब्रीकेट एस्टिवेशन कहते है और देखे यहां पर इसको डिसेंटिंग इंब्रिकेट और बड़ा यूनिक टरी खेमिली C इसे ननी फिह में पंच पैटल होता है, चीछ बाडय का बनात है नियुक्त है, बेरिम ननी में अगी और नियुक्त होता है, केलिया करिणा तो एंटेर पेटल को कीलो बोला को उन सीपलिया क्या है उसको छो या पॉला उसको उसको टाइ הי dum बोला तो इस टाइब के एस्टिवेशन हो हम पी प्लांट में वेक्जिलरी एस्टिवेशन कहते हैं तो बहुत इंप्रोटेंट है हम भी ओप्शन के साथ जाएंगे चलते हैं नेश्ट कोशन की ओर फिप्टीन नाइध कोशन हमारा क्या कहता है ओफदा फॉलोइंग विच गैस प्रेडूसिज ग्रीन हाउस इफेक्ट सबको पता है कि कौन सी गीवन उप्शन में सबसे इंप्रोटेंट गैस है जो ग्रीन हाउस इफेक्ट में बहुत ज्यादा रोल पर ले करती है तो सबसे पहले नंबर पर किसको रखेंगे कारबन डाय औक्सड तो a option एक पर होगा तो चलते हैं नेट्ट कोशन के है नियोपी लीना इस आप अनेक्टिंग लिंक बीट्विन वह क्वेशन लिंक न्यौपे लिना को और अच्छ से पता है इसके बारे में नियोपी लीना के बारे में कि यह अनलिडा और मोलस्का के बीज का कनेक्टिंग लिंक है एंडिलिडा एंड मोलस्का के बीज का कनेक्टिंग लिंक माना जाता है नियोपी लिना है ना गई acto न्योपी लिना में कुछ केरेक्टर्स जो होते हैं वह एनलेडा के मिलते हैं ब苛 के मोलंच के मिलते है नीउपी लिना दढू अ है कि ऑफ एक्शेप्स अनलेड़ जयोता है जब छे इसका इसको मोलंच का में टेकन किया गया है तो हम यह ओप्शन के साथ जाएंगे एंडिलीडा एंड मोलस्स का चलते हैं नेस्ट कोशन के और सिस्टी फर्स्ट कोशन हमार का कहता है रोफ हेक्टर्स इनवोल्ड इन ट्रांस्क्रिप्शन ओप डिन ने तो आर ने मोलिक्यूल इज आ देखे रोफ हेक्टर्स होता है और जब लॉब ह를 होता है तो डिस्टी देखने से फ्नीच का जव लॉधर कर दो ंतर लॉधर करते हैं ट्र्मिनेशन करना अक्रॉब्षन करना का काम कर तो अधर तो ग्रोफ हेक्टर्स का थे वह पोली सिस्टोनिक टाइप का ट्रांस्क्रिप्शन होता है, इस बात का आप इसे धियान रखेंगे, तो जब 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 वहाँ पर टर्मिनेशन करना होता है, आर ने का या मरने का तो आपर रोफेक्टर्स काम आते हैं, इस बात का दिनेशन के साथ जाएंगे, हम दी ओर जाएंगे, हमना दी ऐॉप्शन के साथ जाएंगे, हमरा दी ओर िक Καιक्ट हो जाएगा, चलते हैं, नेइस्ट कोशन केवह, or ऊस्ट कोशन हमारा क्या का जेता है, उसोत लूटा अगया है, यह क्या कहतते है, बन्लब ऐसा जो टॉलेट कर देता है वाइड टैम्परचर की वाइड रेंज को तो उस टाइब के और गिनिजम को क्या कहते हैं तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वह यू री थर्मल हो जाएगा यूरी थर्मल तो हम डी ओप्षन के साथ जाएंगे यूरी थर्मल चलते हैं ने स्कृष मेर्श टाव tap टॉब ऑप्लाजमोटे टॉ अप्लाजमोट अब्ल्च मेरं ने विरा गिवार्श को झाना व था जाती अश्यद फजॉज वह गरी गूफ इस लेह तो जें तो यहां पर जब ग्लाजमोट्य देश्य ने कर डिजम हुआग उवत करते हैं ट्रांसमीट करते हैं लिविंग मेटर को एक से दूसरे साल में इसको सिम-Plasm कहते हैं तो वहां पर क्या होता है कि जो इन-फोल्डि तो उसको हम क्या कहते हैं, डेस्मो ट्यूबॉल्स कहते हैं, डेस्मो ट्यूबॉल्स, तो हमारा आंसर क्रेक्ट हो जाएगा, बी ओप्सन हमारा क्रेक्ट हो जाएगा, डेस्मो ट्यूबॉल्स चलते हैं, नेस्ट कोर्शन के और, कोर्शन नमबर हमारा 64 क्या कहते है, दा सिस् वो इंटिग्रेट करते हैं आपस में इंविर्मेंट के अंदर तो इस सब के अंदर होता है एको सिस्टम के अंदर होता है तो हमारा ए उप्षन क्रेक्ट हो जाएगा इस वेरी सिंपल कोश्शन चलते हैं नेक्ट कोश्शन की ओर ओपदा फोलोईंग विच लार्वल स्टेज ओफ हैसी ओला डज नोट प्रेडूज सेवरल लारवी तो गिवन ओप्षन में से वो कौन सा लार्वल स्टेज है जिससे बाकी लार्वी डवलप नहीं होते हैं अधर लार्वी डवलप नहीं होते हैं तो अकोडिंट वुमी इसमें अर्केरिय लार्वाज से आना चाहिए तो अमारा D-Option right होगा तो कि सबसे पला दार्वा क्या बनता है वो मिरा सीडिया में स्पोरोशिस्ट है फिर रेडिया है रेडिया में प्राइमरी रेडिया सेकं एक्सप्लेनेशन लेकर आहा हूं उसका पार्ट वन है और पार्ट वू में जल्दी ही जै अफलोड करने वाला हूं तो मिलते हैं पार्ट वू में तो तब तक के लिए सभी को धन्यवाद टाटा बावाए